अगर आप मेरी चैनल पे नाय हो तो प्लीज सब्सक्राइब और ये बेल बटन को जारूर दबाये तो कीप अपड़ीटिट वीडियो लूलो फ्रेंज्स गूद बोर्निय और वेल्कम बैक तुम्यों चैनल आज है संडे और अभी हम लोग सुबे का चाय पी रहा है सुबे नहीं बोलूँगी क्योंकि अल्रेडी 9.30 हो गया है और अभी मैं खा रही हूँ मेरा फेबरेट चोकलेट डोनट आज संडे है इसलिए मेरे घर पे बनेगा पूरा बेंगॉली डिश और वो क्या-क्या बनेगा और कैसे में बनाऊंगी वो मैं जरूर शेयर करूंगी आप लोग के साथ बट सबसे इंटरिस्टिंग बात आज सौर अब भी कुक करेगा मेरे साथ तो वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी तो पहले मैं ये खतम कर लेती हूँ, उसके बाद अब से मिलती हूँ तो आज मेरे घर पे बनेगा जिंगे चोचोड़ी, माचेर जोल, आमेर चाटनी मतलब तुराई की एक सबजी जोकी मास्टरट के साथ बनेगा और ये फिश कारी जिसमें मैं पोटेटो भी आड़ करूंगी और बनेगा रॉ मैंगो की एक चटनी तो ये रहा मेरा संडे का मेनू और अभी हम दोनों मिलके इसको बनाएंगे और बड़े दिनों के बाद हम लोग को फिश मिला है इंडियान मार्केट से तो अभी इसको हम मैरिनेशन कर रहे हैं टार्मरिक पाउडर एंड सॉल के साथ और ये देखिए सौरफ कितना अच्छे से कूप कर रहा है और कितना सिरियास है वो कूप करने के लिए ये आप देखी सकते हो तो ये बिटर होगा कि मैं ही अप लोग को बता देती हूँ कि कैसे बनेगा ये सबजी तो चलिए इसका जो प्रोसेसिंग सौरफ ने स्टार्ट किया है उसको मैं ही बता देती हूँ मास्टर्ड ओयल हलके से गरम हो जाने के बाद इसमें देना होगा हरी मिर्च और देना होगा मास्टर्ड सीट अभी इस पर एड करना पड़ेगा तूराई जो कि बेंगाली में बोलते हैं जींगे इसको अच्छे से फ्राई करना पड़ेगा अभी यह हवालका अभी होजाने के बाद इसा आड करना पड़ेगा मास्टर्ड पाउडर स्थिए विवाज्ट नहीं मिलता है लेकिन मैं इंडासे इसको लाती हूं और यह थोड़ असा बॉइल हो जाने के बाद इस पर आड़ करना पड़ेगा एकदम कम टर्मरिक पाउडर और सुगर इसमें थोड़ असा जादा जाएगा तो टू टेबल स्पोन ओफ सुगर इसके लिए काफी है और आड़ करना पड़ेगा सॉल्ट वो आपने हिसाब से आ कि और हो सकता है जो प्योंद थोड़ा से मलगा होगा तो इस लिए अभी थोड़ा सा सॉल्ट एड़ किया है और अभी इस पे जाएगा पानी क्यूंकि यह जो तुरा ही है इसको थोड़ा सा बॉइल करना पड़ेगा तो यह हो गया अल्मोस्ट रेडी है और अभी इसका जो पानी है यह पूरा ड्राइब हो जाने के बाद इस पे एड़ करना पड़ेगा मास्टर्ड ओयल यह एकदम स्लाइड सा एकदम कम और यह अल्मोस्ट हो गया है और फाइनली यह बन गया है यह बहुत ही एक सिंपल रेसिपी है तो इसको घर पे जारूर ठ्राइब करना और अभी इस और फीश को भी फ्राइब करेगा क्योंकि मुझे थोड़ा सा डर लगता है फीश फ्राइब करने के लिए तो जिनरली इस और भी फीश को फ्राइब कर देते हैं मेरे लिए और नाओ इस माई टर्ण यह एकदम सिंपल सा एक माचेट जोन में बनाऊंगी इसलिए मैं ओनियन को अभी फ्राइब करूंगी उसके बाद में इधर पोटेटो भी आड़ करूंगी क्योंकि पोटेटो और ओनियन को एक साथ ही में फ्राइब कर लूंगी और अभी मैं इसमें दो हरी मेर्च भी डाल दिया है और अभी इसको फ्राइब करना पड़ेगा अच्छे से अच्छे से फ्राइब हो जाने के बाद में इस पर एड़ करूंगी एक बड़ा वला तमेटो वन टेबल स्पून ऑफ जिंजर पेस्ट टार्मरिक एंड रेड चिली पावडर थोड़ा साल्ट और उस पर पानी एड़ करके मैं फिश को भी डाल दूंगी और इसको मैं बॉ और ये बॉइल हो जाने के बात कुछ इस तरह का दिखेगा ये एकदम एक सिंपल एंड लाइट सा एक फिश कारी है ये जादा स्पाइसे नहीं होगा और इसमें थोड़ा सा जादा पानी रहेगा और ये बन गया मेरा माचिर जोल और अभी बनेगा रो मैंगो की चटनी य तो इसको मैं अभी बॉइल करने के लिए रख दिया है और ये जो रेसिपी है ये बहुत ही एक सिंपल रेसिपी है और ये बहुत जल्दी बन जाता है तो ये रेसिपी अगर आप लोग को जानना है तो प्लीज मुझे कॉमेंट करके बताना मैं किसी दूसरे दिन आप तो मेरा जो मैंगो चाटनी है वो भी रेडी है मेरा किचिन का कम सारा हो गया है अभी मेरे रूम को क्लीन करने के लिए आ गई हूँ आज संदे ही इसलिए मैं बेच शीट को संदे के दिन चेंज करती हूँ तो वही हम दोनों मिलके कर रहे हैं और उसके बाद मुझे घर भी क्लीन करना है क्लीन करना है और मेरा घर का साफ साफ़ाई तो हो गया है मैंने शावर भी ले लिया है अभी हम दोनों बैट के रिलक्स करके खाना खाएंगे तो हमारा लांच अभी हो गया है मैं पूरा रेड़ी हो गई हूँ क्योंकि कल साफ़ाई तो हमारा लांच अभी हो गया है है तो पूरा दिन हम लोग घर पर ही थे तो घर में बैठे बैठे मैं तो पूरा बोर हो गई हूं तो मैंने सब्सक्राइब को बोला की चलो आज थोरा सा बाहर निकलते हैं तो आज थोरा सा टाइम आप में रात के लिए खाना बनाना भी नहीं है तो अभी हम लोग जा रहे हैं मीडोज बुल के गार्डन तो चलिए मैं उधर जाके आप लोगे साथ मिलती हूं गार्डन ही और ट्ट जार्डन ही जांवादान अंभा विए हूंख i Pacifici सlock के मैं और उपनके अवधर हूं आप ऊत लजँ़ सुषपल TRके को थे मताः हूं आप याह किसाओ सिधे इंई हूं से लिकवार हूं से लिकवार की तक कर आप देखवाल तो फ्रेंड्स आप लोग समझ गए होंगे कि यह गार्डन स्पेशल ही हम दो क्यों आ है क्योंकि यह मिडोज गार्डेन फेमस फॉर चेरी ब्लॉसम तो इसे लिए ही हम लोग आये हैं आज इधर और यह जो फ्लावर्स दिख रहा है यह मैक्स टू मैक्स नेक्स टूइक तक ही रहेगा लास्ट विक किसी बज़े से हम लोग नहीं आ पाए थे लेकिन लास्ट विक इससे भी ज़्यादा अच्छा था इससे भी ज़्यादा पिंक था ट्री तो यू के यूएसे में यह चेरी ब्लॉजम फेस्टिबल भी होता है तो इसका जो सिग्निफिकेंड यह है कि अभी विंटर जाके स्प्रिंग आ गया है तो इसे लिए यह लोग इसका सेलिब्रेशन करते हैं इसका तो अभी हम लोग इधर बैट गये हैं थोड़ा सा रिलेक्स कर रहे हैं अभी इतना अच्छा एंबियंस से और इतना अच्छा वेदर है कि घर जानी का माने नहीं हो रहा है तो इधर बैठे बैठे में तो बहुत सारे फोटो शूट भी कर लिया है तो फ्रेंड्स अभी 7.30 हो गया है जी हां अभी 7.30 हुआ है इधर और देखिए कितना जादा धूप है सामर के टाइम में यूके में ऐसा ही होता है दिन जादा होता है तो 8.30 तो 9 तक ऐसे धूप रहता है बाहर तो कोई यूके घूमने के लिए आ रहे हो तो सामर के टाइ है ये तो उतना अच्छा नहीं है लेकिन ये टू-3 विक्स तक ये जो चेरी ब्लोजम है इसके लिए ये गार्डेन फेमस है तो ये मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है तो कैसा लगा प्लीज मुझे बता ना तो अभी हम लोग आ गए है मैगडी मुझे और सौरफ को बहुत जादा भूक लगा था और भूक नहीं भी लगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मैगडी खाई सकते है तो मेरा तो सबसे फेवरिट है चिकेन बर्गर तो वही हम लोग ओडर किया है चिकेन बर्गर और चिके तो यह रहा मेरा आज संडे का पूरा दिन और अभी इधर से हम लोग घर वपस जाएंगे और सुबह जो खाना बनाया था वही आज रात के लिए हम लोग खाएंगे तो मेरा जो यह व्लॉग है तो यह आप लोग को कैसा लगा प्लीज मुझे कॉमेंट करके बताना और अगर आप लोग को अच्छा लागा तो इस वीडियो को शेर एंड लाइक जरूर कीजिए और मेरे नेक्स्ट वीडियो पर मिलते हैं तब तक के लिए बाबाए